Hi friends, how are you? So today is 9th Feb. तो आज का देखते हैं क्या था न्यूज़पेपर में। थोड़ा आज लेट हो गया, आप सोच रहे होंगे, बट प्रॉब्लम ये थी कि आज न्यूज़पेपर में बिटवीन द लाइंस बहुत कुछ था, नोट्स बनाने को बहुत कुछ था, तो जल्दी के चक्कर में मैं क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहता था। तो आज थोड़ी मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी, कुछ नोट्स बनाने पड़ेंगे, थोड़ा लेंदी है आज, तो ध्यान से देखिए। आज पेज वन पे था ना लेबर कोड्स के बारे में था, हो सकता है आपने सितंबर में बना ली हो जो भी पास हुआ था बिल, बट आप थोड़ा सा ना लेबर कोड्स का देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आ, क्या है, पहले मैं आपको ना क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ। जब ये लास्ट ईयर में क्वेश्चन आया था, as per the industrial employment central rules 2018 जो अमेंडमेंट हुई है, उसके आगे टू पॉइंट्स दे रखे थे कि कौन कौन सा ठीक है। तो आजकल ना ये बिल्स की जो ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं उनकी डिटेलिंग बहुत पूछने लगे। देखिए उसी साल 2019 में ये क्वेश्चन आया हुआ था कि which of the following statements are correct regarding the maternity benefits amendment act. तो मतलब इतनी डिटेलिंग में पूछा हुआ, देखिए pregnant women are entitled for three month pre delivery, ये क्रैचेस होने चाहिए। तो आजकल जो बिल्स होते हैं ना, जो लेबर्स को लेके या कोई भी सोशल नॉर्म्स को लेके, उन बिल्स को थोड़ा सा डिटेलिंग में देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, चार तीन चार साल पाँच साल पहले ऐसा कुछ नहीं होता था, बहुत मोटे मोटे तौर पे पूछा जाता था। बट दो तीन साल से अगर आप देखें क्राइटेरिया, तो आजकल जो मेंस में भी क्वेश्चन आते हैं ना, वो इन बिल्स को लेके पूरी डिटेलिंग मांगते हैं। तो इन बिल्स को हमें डिटेल में पढ़ना है। तो ये मेंस वाले भी देखिए, मेंस वालों के लिए मैंने प्रॉपर लिखा हुआ है। प्रीलिम्स का मैं बता लेता हूँ आपको नोट्स कैसे बनाने हैं। <coughs> तो तीन लेबर कोड्स हैं, ठीक है। पहला है इंडस्ट्रियल रिलेशंस कोड बिल 2020। अब इसको ये याद रखिएगा, जो प्रीलिम्स वाले हैं, जो मेंस वाले हैं वो तो पॉज करके धीरे धीरे सारे एक एक चीज़ लिखिएगा जैसे मैंने लिखी है। प्रीलिम्स के लिए कैसे करना है आपने, इंडस्ट्रियल तीनों कोड्स हमें तीनों बिल्स पता होना चाहिए कौन कौन से आए हैं। तो इंडस्ट्रियल रिलेशंस कोड बिल 2020, उसके आगे हमने पॉइंट वाइज अगर लिखना है तो ये लिखेगा, it makes it easier for companies to hire and fire workers. क्योंकि अगर ये पॉइंट आता है हमारे पास पेपर में तो हम कहेंगे नहीं गलत होगा, क्योंकि फायर करना ईजी कर दिया, ये चीज़ गलत हो सकती है। तो ये नहीं, ये ईजी हो गया है, हायर भी कर सकते हैं फायर भी कर सकते हैं, बहुत ईजी कर दिया है। तो ये पॉइंट ज़रूर लिखिएगा बोल्ड में, क्योंकि ऐसे पॉइंट्स आते हैं ना तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं यार ऐसा तो नहीं हो सकता कि सरकार कोई ऐसा नियम बनाए कि फायर करना वर्कर्स को ईजी हो गया। तो ये पॉइंट ज़रूर लिखिए। उसके बाद जो अभी तक रूल्स ऑफ एक ना कंपनी में आपको रूल्स ऑफ कंडक्ट लिखने होते हैं कि क्या क्या रूल्स फॉलो करने हैं क्या नहीं। तो ये पहले ना हंड्रेड वर्कर्स अगर आपका आपकी फैक्ट्री में काम करते हैं तो कंपलसरी था, मगर अब उसको बढ़ा के तीन सौ कर दी है, ठीक है। एक तो इसके लिए इसकी वजह से स्ट्राइक और ट्रेड यूनियंस को बहुत इफेक्ट हुआ है। क्यों? अब उनको एम्प्लॉयर्स को फोर्टीन डेज एडवांस में नोटिस देना पड़ेगा कि हमें स्ट्राइक करनी है, तो फोर्टीन डेज एडवांस में देना पड़ेगा। पहले ये पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज मतलब गवर्नमेंट की उसमें सर्विसेज में हुआ करता था कि उनको पहले नोटिस देना पड़ता था, प्राइवेट में नहीं होता था। अब ये प्राइवेट में क्या हर फैक्ट्री में कर दिया है। और जो ट्वेंटी वर्कर्स और मोर, तीसरा पॉइंट आप लिखिए कि बीस अगर आप एम्प्लॉय आपके पास काम करने वाले बीस या बीस से ज़्यादा हैं तो आपको एक ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी भी, ताकि उनकी कोई भी अगर दुख समस्या है उसके लिए बना के रखनी पड़ेगी, और एक रीस्किलिंग फंड के लिए ताकि जो स्किल्ड वर्कर्स हैं उनके लिए। और दूसरा बिल लिखिए occupational safety health and working conditions bill. याद रखिएगा ये तीनों बिल आपने लिखने हैं और तीनों बिल के आगे के प्रोविजंस भी लिखने हैं, क्योंकि कुछ भी पूछ रहे हैं आजकल ये लोग, बहुत डिटेलिंग्स में ये पूछ रहे हैं कि आदमी ने पढ़ा है या ऊपर ऊपर से पढ़ा है, तो इसको ध्यान से लिखिए। और जैसे जैसे मैंने लिखा है मेंस वाले तो प्रॉपर इसी फॉर्म में लिखिए, और जो प्रीलिम्स के लिए अगर आपने नोट्स अलग बना रहे हो तो उसमें आप पॉइंट वाइज लिख सकते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ। और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी में इन्होंने स्पेल आउट ड्यूटीज़ बताई हैं एम्प्लॉयर एम्प्लॉयज़ की रिगार्डिंग हेल्थ वर्किंग कंडीशंस, ठीक है। और इन्होंने कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स को भी रिकॉग्नाइज किया है इस बिल में, right of contractual workers. Contractual workers और परमानेंट वर्कर्स में ये फ़र्क होता है, एक तो आदमी आपने एम्प्लॉय किए हुए जो आपके पास परमानेंटली काम करते हैं हमेशा, और एक होता है कि आप भाड़े से कॉन्ट्रैक्टर जो होते हैं ना उनको कह देते हो कि यार मुझे कुछ आदमी की ज़रूरत है थोड़े टाइम के लिए, तो वो उनको कहते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स। हर फैक्ट्री में होते हैं, परमानेंट वर्कर्स भी होते हैं और कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स भी होते हैं। और इन्होंने इस बार एम्प्लॉयर्स को इस बिल में फ्लेक्सिबिलिटी दी है कि वो वर्कर्स को एम्प्लॉय कर सकते हैं फिक्स टर्म बेसिस पे, मतलब किसी भी सेक्टर में विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। कि आपको सपोज करिए अगर आपके पास शर्ट्स बनाने का ऑर्डर आया तो आपने फिक्स टर्म बेसिस के लिए भैया मेरा जब तक ये ऑर्डर कंप्लीट नहीं होता आपने काम करना है, उसके बाद आप जा सकते हो। तो इसमें फ्लेक्सिबिलिटी मिल गई है। और ये याद रखिएगा कि जो हमने जो अगर हम ये कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए भी हमें सोशल सिक्योरिटी और वेजेस जो हैं वो बिल्कुल वैसे ही प्रोवाइड करने हैं जैसे हम परमानेंट काउंटर पार्ट्स को करते हैं। दूसरा पॉइंट ये लिखेगा। उसके बाद ये मैंडेटरी हो गया है कि कोई भी वर्कर एट आवर्स अ डे से ज़्यादा काम नहीं करेगा और छः दिन हफ्ते के करेगा। और अगर वो ओवर टाइम कर रहा है तो उसको उसकी वेज का दुगना पैसा देना है, दुगना लगान पड़ना पड़ेगा, वैसा वाला काम है, ठीक है। और ये स्मॉल एस्टेब्लिशमेंट्स को भी है जिनके पास सिर्फ दस वर्कर्स भी हैं, तो ये याद रखिएगा क्योंकि ये पूछ रहे थे फॉर्मल में कराए या इनफॉर्मल में कराए, तो टेन वर्कर्स तक को भी ये कंपलसरी है। और जेंडर इक्वलिटी लाने के लिए उन्होंने कहा है कि वुमेन जो हैं वो शाम सुबह के पाँच छः बजे से पहले भी काम कर सकती हैं, रात के सात बजे के बाद भी कर सकती हैं काम, हर टाइप के काम, हर टाइप के, याद रखिएगा, all the establishments and all type of work, but subject to safety, holidays और वर्किंग आवर्स को देखते हुए। तो वो छः बजे सुबह से पहले भी काम कर सकती है, बेसिकली रात को भी काम कर सकती हैं, हर टाइप की एस्टेब्लिशमेंट से हर टाइप के काम में, ये याद रखिएगा। और फॉर द फर्स्ट टाइम इस बारे बिल में ट्रांसजेंडर्स की बात भी हुई है। उन्होंने कहा है कि आपको वॉशरूम, बाथिंग प्लेस जो मेल्स के लिए फीमेल्स के लिए अलग होता है, तो ट्रांसजेंडर के लिए भी एम्प्लॉयज़ के लिए बनाना पड़ेगा।
तीसरा बिल है इसमें code on social security bill, ठीक है। इस बिल ने नौ पुराने बिल्स को रिप्लेस कर दिया, जैसे मैटरनिटी बेनिफिट्स एक्ट मैंने भी दिखाया, इसका क्वेश्चन आया था, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड, ये पेंशन फंड स्कीम, ऐसे करके करते हुए नौ लॉज को इसने रिप्लेस किया है। इसमें इन्होंने कहा है कि यूनिवर्सलाइज कर दिया है सोशल सिक्योरिटी कवरेज, मतलब जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर हैं या माइग्रेंट वर्कर्स हैं, माइग्रेंट वर्कर जो दूर दराज जाके काम करते हैं, गिग वर्कर्स हैं, प्लेटफॉर्म वर्कर्स हैं, तो इन सबको भी सोशल सिक्योरिटी में कवरेज दी गई है। इस बार पहली बार हुआ है कि एग्रीकल्चर में जो वर्कर्स होते हैं, जिनको हम लोग मतलब कभी काउंटिंग में नहीं आया करते थे, उनको भी सोशल सिक्योरिटी एक्सटेंड करी गई है। और उसके बाद टाइम लिमिट जो ग्रेचुटी पेमेंट्स के लिए थी कंटिन्यूस सर्विस की, उसको पाँच साल से कम करके एक साल कर दिया है। और उनके लिए उसमें चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर हो, फिक्स टर्म लेबर हो, या डेली वर्कर हो, या मंथली वेज वर्कर हो, सबको ही इंक्लूड किया है बेसिकली ग्रेचुटी पेमेंट वाले में। इसको एक एक लाइन को अच्छी तरह लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं समझता हूँ इस बार ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तो इसमें बनेंगे बनेंगे, जैसे अभी दिखाए थे मैंने क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन एक ही साल आए थे दो हज़ार उन्नीस में, तो ये इस बार मुझे लगता है एक या दो क्वेश्चन इसमें से आएंगे आएंगे, अच्छी तरह करिएगा। दूसरा याद रखिएगा, लेबर जो है वो कॉन्करेंट लिस्ट में आती है। कॉन्करेंट लिस्ट में आने का मतलब ये होता है कि उस पर स्टेट भी लॉ बना सकती है और सेंटर भी बना सकती है। इन तीन कोड्स ने पच्चीस लेबर लॉज थे सेंटर के, पच्चीस, उन सबको सबस्यूम करके ये तीन कर दिए हैं, ठीक है, निचोड़ निकाल दिया पच्चीस का तीन में। और अदर बेनिफिट्स क्या है, तो आपको पता, मैंने आपको जैसे बताया कि फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट है, या reduce influence of trade union, expand the social security net for informal sector workers. ये मैंने सिर्फ इसलिए एक बारी थोड़ा समरी में कर दिया ताकि आपको पता चल जाए क्या क्या है इसमें। इसमें इन्होंने स्टेट्स को फ्री हैंड दिया है, मतलब अगर वो कुछ मॉडिफाई करना चाहे, ऊपर नीचे करना चाहे, एग्जाम्प्ट करना चाहे कोई लॉ, तो states are free to do this. ये याद रखिएगा, states are free to do this, क्योंकि वो वैसे भी कॉन्करेंट लिस्ट में आते हैं तो वो कर सकते हैं। इन्होंने स्टेट्स को फ्री हैंड दी है। ये हमने देख लिया कि दो क्वेश्चंस कैसे आए थे, क्योंकि आप ये देखिए, मतलब इतना डिटेलिंग में पूछ लिया था कि मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट जो है मैंने भी पढ़ा था उस टाइम, बट इतनी डिटेलिंग में पूछा था कि जैसे pregnant women entitled for three months free delivery, creches होंगे, या women with two children get reduced entitlements. अब आपको ये पढ़ने का जरूरी नहीं है क्योंकि अब ये पूछा नहीं जाएगा, इसलिए मैं आपको इसका आंसर भी नहीं बता रहा हूँ क्या है क्या नहीं। देखिए कि if rules for fixed term employment are implemented, it becomes easier for the firms और companies to lay off workers. मतलब ये इतनी डिटेलिंग में पूछने लग गए हैं, तो जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत डिटेलिंग में इसकी स्टडी कीजिएगा और ये मेंस में क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। उसके बाद एडिटोरियल पे था इंडिया म्यांमार का, तो जो हमने अभी तक इंडिया म्यांमार का बनाया है, मैंने आपको जैसे पहले भी बताया था कि थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ दीजिए करिए, तो उधर आप ये इसको पॉइंट को ऐड करना। एक तो हमें देखना है कि इंडिया और म्यांमार का बॉर्डर कितना है, हम किस किस स्टेट के साथ हमारा शेयर होता है, तो वो होता है अगर ऊपर से ले सबसे राइट अगर हम जाएं अपने नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में तो चार लगती है ना, जो वो ऐसे कर्व में अरुणाचल प्रदेश, उसके नीचे नागालैंड, फिर मणिपुर, मिजोरम, ये चार स्टेट्स हैं जिसका हमारे साथ बॉर्डर है म्यांमार का। और म्यांमार हमारे लिए बेसिकली गेटवे है साउथ ईस्ट एशिया का। हम्म? और इंडिया म्यांमार का बॉर्डर की दिक्कत क्या है कि एक तो पोरस मतलब क्या होता है, हाईली पोरस मीन्स कि खुला हुआ है, प्रॉपर फेंस्ड नहीं है, कोई भी आ जा सकता है, पुअरली गार्डेड है, और एक तो बहुत अंडर डेवलप्ड, इंसर्जेंसी बहुत रहती है वहाँ पे। आपको पता है अराकन वैली में हमारे अटैक भी किया था, तो ये याद रखिएगा। और वहाँ से इंसर्जेंट्स, ड्रग्स, ट्रैफिकिंग बहुत होती है, वहाँ के रोहिंग्या मुस्लिम्स बहुत इंडिया में आ जाते हैं वहाँ के थ्रू, तो ये थोड़ा सा पॉइंट बताने वाला था। और वहीं से आता है मेकोंग गंगा कॉपरेशन। जब मैं स्टडी कर रहा था, इसकी डिटेलिंग देख रहा था, ये कहीं लिखा नहीं मिलेगा आपको, ये मैंने ही स्टडी करके निकाल रहा हूँ, तो आप ये ये नोट्स उसमें ऐड कर लेना। एक मेकोंग गंगा कॉपरेशन हुआ था हमारा 2000 में, वो किस किस के बीच में था? इंडिया, मेकोंग बेसिकली एक रिवर है जो छः कंट्रीज के होकर गुजरती हैं, तो उसमें से पांच कंट्रीज के साथ हमारा इसमें हुआ था, क्योंकि Cambodia, Laos, Vietnam, Myanmar, Thailand, और छठे थे हम। और वैसे मेकोंग छठी कंट्री कौन सी है जो जहाँ से होकर गुजरती है, वो है चाइना। चाइना से ही ओरिजिनेट होती है, तो इसलिए मैंने इन्होंने चाइना को तो इसमें नहीं रखा, मगर ये पांच कंट्रीज और इंडिया, ये है मेकोंग गंगा कॉपरेशन के वो। तो जो म्यांमार से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं वो मैं सब कवर कर रहा हूँ, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। और बेसिकली मेकोंग गंगा कॉपरेशन में हमने किस चीज़ का कॉपरेशन करना था? Tourism, culture, education, transport, communication, ताकि और लोगों के बीच में आपस में टाइज बढ़े। एडिटोरियल पे गवर्नर के बारे में था, गवर्नर का वही पूरा लेक्चर दे रखा था कि वो फांसी का वो करना है, जो रेमिट करना है, और या उम्र कैद का, तो मैं आपको ऑलरेडी ये चीज़ बहुत डिटेल में बता दी थी पिछले लेक्चर में कि किस किस की पावर है, किस किस की नहीं, और बेसिक्स पे ही जाइएगा, ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। और वो डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, they are bound by the aid and advice of council of ministers. तो वो हम ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि हम ये कई बार बेसिक्स में पढ़ते हुए मिस कर देते हैं, तो याद रखिएगा ये चीज़, और उसके अलावा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और थोड़ा सा इसके बारे में जो हुआ है उत्तराखंड में, तो उसके बारे में ये था ग्लेशियर लेक, तो मुझे लग रहा था कि बच्चों को पता नहीं होगा कि ग्लेशियर लेक होती क्या है। बेसिकली ग्लेशियर क्या होता है, बर्फ़ का पहाड़ होता है। तो जब वो किसी ज़मीन पे गड्ढा करके आ जाता है और उसमें वो मेल्ट हो जाता है, ठीक है, अगर वो बर्फ़ का पहाड़ आया, सपोज करो उसने मारा किसी को, तो ज़मीन उखड़ गई, वहाँ पे वो ग्लेशियर लेक आके उस गड्ढे में आके बैठ गई, और उसके बाद वो विद टाइम मेल्ट हो गई, तो वो मेल्ट हो जाएगी तो बहुत बड़ा पानी बन जाएगा, ठीक है। तो जब वो ब्रीच होता है तो उससे जो फ्लड आता है उसको कहते हैं ग्लेशियल फ्लड, ठीक है। उसके बाद इसी से मैंने निकाला था कि जो सेंट्रल वाटर कमीशन है ये मॉनिटर करती है आपको, जैसे मैंने कल भी बताया था कि कौन, जैसे क्राइसिस कमेटी का बताया था कि वो लुक आफ्टर करते हैं, उसके बाद सेंट्रल वाटर कमीशन का भी बताया था, तो इस बार भी पेपर में था तो मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ। देखिए, central water commission monitors and prepares monthly report on the state of glacier lakes. तो ये याद रखिएगा, कोई पूछ सकते हैं कि किसी भी कमेटी का नाम दे देंगे या कुछ और कमीशन का नाम दे देंगे, तो याद रखिएगा central water commission glacier lakes की रिपोर्ट वो करती है प्रिपेयर, जो दस हेक्टेयर या उसके अबव होते हैं। और कैसे करती है? सैटेलाइट से।
उसके बाद पेज एट पे था, आपने देखा होगा केरला में थोड़ा सा वो बवाल सा मचा हुआ है कि वो सेंचुरी का उन्होंने इको सेंसिटिव जोन कहा था कि 88 किलोमीटर ही करना और सेंट्रल गवर्नमेंट ने ज़्यादा कर दिया है। तो इको सेंसिटिव जोन्स पढ़ते हैं क्या होता है। इको सेंसिटिव जोन जो होता है वो होता है प्रोटेक्टेड एरिया जो होते हैं ना हमारे नेशनल पार्क हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, उसके इर्द गिर्द का दस किलोमीटर का एरिया इको सेंसिटिव। और ये लिखिए जो जो मैं बोल रहा हूँ एक एक चीज़ लिखेगा। इको सेंसिटिव जोन्स जो होते हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट वाले करते हैं, और वो अंडर कौन से एक्ट के करते हैं, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये जरूर लिखिएगा, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर करा जाता है। और अगर कोई ऐसा सेंसिटिव कॉरिडोर है जहाँ पे ज़्यादा की जरूरत होती है तो वो दस किलोमीटर के ज़्यादा भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि दस किलोमीटर ही कर सकते हैं, उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, ताकि मिनिमाइज हो सके नेगेटिव इम्पैक्ट कोई भी फ्रेजाइल इकोसिस्टम पे ना हो। उसके बाद एक्टिविटीज़ के बारे में है कि क्या क्या अलाउड है, क्या क्या नहीं अलाउड। तो प्रोहिबिटेड मतलब जो मना है वो कौन सी एक्टिविटीज़ हैं। एक तो इको सेंसिटिव जोन में कमर्शियल माइनिंग नहीं हो सकती, सॉ मिल नहीं हो सकती, industries causing pollution, major hydro electric projects नहीं हो सकते। मेजर का मतलब होता है जो 25 मेगावाट से ज़्यादा के हों। और कमर्शियल यूज़ ऑफ वुड नहीं हो सकता, टूरिज्म एक्टिविटी जैसे हॉट एयर बैलून में घुमाने ले जाते हैं वो नहीं होगा, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की जाती है, और रेगुलेटेड एक्टिविटीज़ मतलब कुछ एक्टिविटीज़ इंक्लूड मतलब दी भी गई हैं मगर वो रेगुलेटेड होती हैं, जैसे फेलिंग ऑफ ट्रीज़ है, होटल्स खोल सकते हो बट थोड़ा सा रेगुलेशंस में करना होता है कि कुछ नॉर्म्स होते हैं उसके। Commercial use of natural water, erection of electrical cables, agriculture system, ठीक है। और परमिटेड क्या एक्टिविटीज़ हैं, हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस परमिटेबल हैं, रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हो आप, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हो, रेन्यूएबल एनर्जी का रिसोर्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और द पर बेसिक मतलब ये हमारा इसमें समझाने का है कि कुछ एक्टिविटीज़ प्रोहिबिट की जाती हैं, कुछ एक्टिविटीज़ मना होती हैं, कुछ एक्टिविटीज़ कर सकते हो आप। ध्यान से सुन लिया अपने बात। और बेसिकली इसका एम क्या होता है कि some kind of shock absorbers, मतलब एकदम से कोई शॉक पड़े तो ये आसपास का एरिया उसको ऑब्जर्व कर ले, एकदम से अंदर की जो सॉफ्ट चीज़ है, हमारी फ्रेजाइल चीज़ है, उसके ऊपर इफेक्ट कम आए। और जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है वो कोई मेंशन नहीं है वर्ड उसमें इको सेंसिटिव जोन, बस उसमें ये कहा गया है कि एक ऐसी जगह जहाँ पे कोई चीज़ें प्रोहिबिट की गई हैं करी जाए, तो उसको हमने इको सेंसिटिव जोन बोलना शुरू कर दिया, मगर एक्ट में एज इट इज़ इसका नाम इको सेंसिटिव जोन नहीं है। अब देखिए कि क्वेश्चन आया था, ये दो हज़ार चौदह पता नहीं पंद्रह में आया था, with reference to eco-sensitive zones, which of the following statements are correct? Eco-sensitive zones are the area that are declared under the Wildlife Protection Act 1972. अगर आप ये पेपर देते टाइम दे रहे होंगे ना, तो अगर आपने अभी तो पढ़ा ही है तो आपको पता नहीं यार ये तो हमने पढ़ा था एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, तो आप ये गलत कर दोगे। बट उस टाइम जब आप दे रहे हो तो आपको लगता है यार वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ही होगा, क्योंकि प्रोटेक्ट तो कर ही रहे ना नेचुरल पार्क्स को इनको, तो इसलिए जो जो मैं बता रहा हूँ बहुत डिटेलिंग में लिखिए। और the purpose of the declaration of eco sensitive zone is to prohibit all kind of human activities in those zones except agriculture. देखिए अब ऐसा क्वेश्चन देख के आदमी कहेगा यार दोनों ही चीज़ें ठीक लग रही है, बोथ वन एंड टू, बट ये दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं। Prohibit all the kind of human activities, हमने देखा है कि कुछ चीज़ें प्रोहिबिटेड हैं, कुछ चीज़ें परमिटेड हैं, कुछ चीज़ें रेगुलेटेड हैं।
एग्रीकल्चर के अलावा भी हमने चीज़ें देखी हैं, तो इसलिए ये क्वेश्चन का ये चीज़ आंसर गलत है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें पूछते हैं, तो जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत डिटेलिंग में, इसको डिटेलिंग में ही लिखिएगा। उसके बाद एक <clears throat> एडिटोरियल पे ना, सेकंड पेज के एडिटोरियल पे, उस पर था कि वो बता रहा था बजट के बारे में और चीज़ों के बारे में, बेसिकली वो बता रहा था एनवायरनमेंट को रिलेटेड पैसे नहीं दे रही है वो। तो उसमें प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना के बारे में था, स्वस्थ भारत योजना, इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिए। इसका बेसिकली इसने डेवलप करनी थी प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ सेक्टर जो हमारा है उस सबको डेवलप करना है, उसको मतलब अच्छा करना है, बल्कि स्ट्रेंथनिंग करनी है उसकी। तो याद रखिएगा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी तीनों हैं। कई बार पूछ लेंगे सेकेंडरी टर्शरी नहीं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी तीनों हैं। और उन्होंने इसमें क्या करना है, जो अभी भी नेशनल हमारी इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी, उनको भी स्ट्रेंथन करना है और नई भी क्रिएट करनी है, ताकि हम जो ये नई नई बीमारियां इमर्ज हो रही हैं उसको डिटेक्ट कर सकें, उसको क्योर कर सकें। और ये एडिशन में है नेशनल हेल्थ मिशन की, it will not replace, it will be an addition, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ा सा, ये आप इतनी डिटेलिंग में लिखना चाहें लिख लीजिए, बट थोड़ा थोड़ा ये लिख लीजिएगा, it will provide support for rural and urban health and wellness centres. Numbering याद ना भी रहे तो कोई बात नहीं, इतनी नंबरिंग्स नहीं पूछेंगे कभी भी। उसके बाद इंटीग्रेटेड हमने पब्लिक हेल्थ है लैब्स बनानी है all the district, all the districts ये याद रखिएगा। और setting up critical care hospitals बनाने हैं। उसके बाद आप लिख सकते हैं स्ट्रेंथनिंग करनी है हमने national centre for disease control की। उसके बाद आप लिख सकते हैं the scheme will be will expand the integrated health information portal to all the UTs and states to connect all the public health labs, कि ताकि हम सारे पब्लिक हेल्थ लैब्स को कनेक्ट कर सकें और एक हेल्थ पोर्टल बना सकें, ये याद रखिएगा। उसके बाद <clears throat> ये आप लिखना चाहें लिख लीजिए, will also strengthen 33 existing public health units at the points of entry, ताकि सी पोर्ट्स पे जो एंट्री हो, एयरपोर्ट्स पे एंट्री हो, लैंड क्रॉसिंग जो है वहाँ पे भी हमने पब्लिक हेल्थ यूनिट्स बनानी है। और दो मोबाइल हॉस्पिटल्स बनाने हैं, 15 हमने दो मोबाइल, ये ये नंबरिंग जरूर लिखिएगा, दो मोबाइल हॉस्पिटल्स और 15 हेल्थ इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स। और उसके बाद ये लिखेगा वन हेल्थ, हमने एक नेशनल इंस्टीट्यूशन बनाना है वन हेल्थ। वन हेल्थ क्या है, डब्ल्यू एच ओ का वो है regional research platform. One health क्या है, रीजनल रिसर्च, रिसर्च हो ताकि हम बीमारियों के ऊपर या उनकी दवाइयों के ऊपर क्यों हो रही है उनके ऊपर रिसर्च लैब बनेगी, तो वो वन हेल्थ बनानी है। फोर हमने बनानी है regional national institute of virology, ये नंबरिंग लिख लीजिएगा, four regional national institute of virology. और उसके बाद nine biosafety level three laboratories, ठीक है, ये ज़रूर लिख लीजिएगा। और इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जितना बताया गया है उतना करिए। जो मैंने कहा है डिटेलिंग में लिखिए उसको डिटेलिंग में लिखिएगा। अगर आपको भी ये लेक्चर अठारह बीस मिनट में कंप्लीट हो रहा है तो इसमें मुझे आज चार साढ़े चार घंटे लगे हैं हर चीज़ समझने में, करने में। तो बिल्कुल भी एक भी चीज़ को लाइटली मत लीजिए, डोंट वेस्ट योर टाइम, बस जितना बता रहा हूँ उतना करते जाइए, it is more than enough. Thank you, have a good day and Take care. और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए यार, बुरा लग रहा है तो डिसलाइक कीजिए। देखने के बाद लाइक या डिसलाइक नहीं करना, वो गलत लगता है। तो चाहे लाइक करो चाहे डिसलाइक करो, बट करो, देखा है तो करना ज़रूर please. Thank you so much, have a good day, take care.